हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आ गए हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग टॉपिक लेके, types of chemical reactions. सभी बच्चों को सबसे ज़्यादा परेशानी होती है कि इसको याद कैसे करें। तो आज मैंने समराइज किया है कुछ इंपॉर्टेंट reactions, जिसके जिन examples को लेके मैं आपको समझाऊंगी कि types of chemical reactions मतलब कितने types के होते हैं और इनके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में मैंने वही reactions लिखे हैं जो आपके सिलेबस में हैं और जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलो शुरू करते हैं बहुत important topic, that is type of chemical reactions. पहला जो, अ, type of reaction है वो है combination reaction. और जैसा कि नाम बता रहा है कोई चीज़ कंबाइन हो रही है, तो यानी दो या तीन चीज़ें मिलके जब एक चीज़ बनाती है, कंबाइन होती है, तो उसको हम combination reaction देखते हैं। अ, ये जो मैं यहाँ पे लिख के आपको दे रही हूँ ना नोट्स, इसको याद करना है तुम्हें। ये जो लाइन देख रहे हो ना, अगर ये लाइन आप याद कर लोगे, ऐसे कई लाइन्स आएंगी आगे, तो इनको अगर याद कर लोगे तो समराइज हो जाएगा। जब भी मेटल और ऑक्सीजन, यहाँ पे जो मेटल है ना वो एक्टिव मेटल है, जब भी मेटल और ऑक्सीजन कंबाइन करते हैं तो वो बेसिक ऑक्साइड देते हैं। तो यानी का इसका एग्जाम्पल क्या हो गया कि अगर मैग्नीशियम जो कि एक मेटल है वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा तो वो मैग्नीशियम ऑक्साइड देगा। ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बेसिक होगा नेचर में, याद रखना कि metallic oxides are basic in nature. तो ये examples हो गए, copper plus oxygen gives copper oxide, aluminium plus oxygen gives aluminium oxide. तो ये reactions हो गए। अब इसमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है तुम्हें कि अगर हम इसको रिवर्स कर दें, मतलब इस एरो को ऐसे कर दें, तो ये decomposition reaction हो जाएगा, टूटने वाला reaction हो जाएगा। जहां MgO decompose होगा दो में, that is Mg और O2, तो बस एरो चेंज कर देंगे अगर हम, और इसको, इसको LHS पे ले आएंगे और इसको RHS पे ले आएंगे, तो आपका ये क्या हो जाएगा, आपका ये हो जाएगा decomposition reaction. लेकिन अभी उस बारे में नहीं सोचना, अभी हमें सिर्फ combination reaction के बारे में सोचना है। जब मैं, अ, decomposition reaction बताऊंगी तो दोबारा से इसको समझा दूंगी। तो पहली स्लाइड में आपने क्या याद किया कि जब मेटल और ऑक्सीजन मिलते हैं तो बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं, मेटालिक ऑक्साइड। ये फॉर्मूले कैसे बनते हैं आपको पता ही है, क्रिस क्रॉस फार्मूला एक एग्जाम्पल दे देती हूँ। अगर मुझे एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन मिलाना है तो एल्यूमिनियम की वैलेंसी 3 ऑक्सीजन के नीचे लिख देंगे, ऑक्सीजन की वैलेंसी 2 एल्यूमिनियम के नीचे लिख देंगे, और ए एल टू और ओ थ्री, ए एल के नीचे लिखा हुआ को ए एल के साथ लिख देंगे और ऑक्सीजन के नीचे लिखे हुए को ऑक्सीजन के साथ लिख देंगे। तो ये हमारा बन गया ए एल टू ओ थ्री। तो ये, अ, कैसे ये फार्मूला, अ, कंपोज करते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं combination reaction का दूसरा पॉइंट जो आपको याद करना है वो आपको ये याद करना है कि नॉन मेटल जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करते हैं तो वो भी ऑक्साइड बनाते हैं, लेकिन वो ऑक्साइड कैसा नेचर का होता है, वो एसिडिक नेचर का हो-, होता है। अब इसको याद कैसे रखेंगे, याद रखने के लिए सबसे पहले एक नॉन मेटल लेंगे कार्बन, और उस कार्बन को हम ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कराएंगे। तो जब कार्बन ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करती है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाती है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को जब हम पानी में मिलाते हैं तो एसिड बन जाता है, ठीक है। तो इससे याद रखेंगे कि ये एसिडिक नेचर की गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। तो अगर इतना याद रहेगा तो अब याद रहेगा कि नॉन मेटल, जब भी नॉन मेटल्स के साथ जो ऑक्सीजन मिलेगी तो वो जो ऑक्साइड बनेगा वो एसिडिक नेचर का होगा। मेटल के साथ oxygen basic oxide, non metal के साथ ऑक्सीजन एसिडिक ऑक्साइड। और combination reaction का एग्जाम्पल क्या है? फॉर्मेशन ऑफ वाटर। जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलते हैं तो वाटर बनता है, और इसी को उल्टा करके लिख देंगे अगर इस तरीके से तो ये आपका फिर वही decomposition reaction हो जाएगा, जहाँ पे एक चीज टूट के दो में बन रही है। लेकिन यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं combination reaction, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दो चीजें कंबाइन करके एक नई चीज बना रही है। चलो अब तीसरी स्लाइड देख, देखते हैं combination reaction और क्या होता है। जब मेटल ऑक्साइड, जो अभी हमारा मेटल ऑक्साइड बना था, जब हमने मेटल ऑक्सीजन को मिलाया था, अगर उस मेटल ऑक्साइड को हम पानी में मिला देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, एक बेस बन जाता है जिसको हम कहते हैं हाइड्रोक्साइड। हाइड्रोक्साइड का आपने लर्न किया था ना radical, hydroxide is O H negative, that means ये वाला आयन, तो हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। यानी सोडियम के साथ मिलेगा तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम के साथ मिलेगा तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम के साथ मिलेगा तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो जब मेटल का ऑक्साइड पानी में मिलाएँगे तो बेसिक हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, ठीक है, पानी के साथ उसका रिएक्शन कराएँगे। ये रहे examples. तो बेसिकली तुम लोग को याद क्या करना है, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद करते जाओ, एक कॉपी में लिख लो इसको और इसको याद करते जाओ। चलो तो decomposition reaction देखते हैं। decomposition का मतलब जब कोई एक कंपाउंड ब्रेक हो रहा है। अब यहाँ पे जो पहला एग्जाम्पल है वो एफ ई एस ओ फोर का, यानी कि फेरस सल्फेट, यानी कि आयरन सल्फेट का है। मेटल सल्फेट याद रखना, मेटल सल्फेट जनरली क्या होता है, मेटल सल्फेट जब ब्रेकअप होते हैं तो वो सल्फर डाइऑक्साइड गैस यानी एस ओ टू गैस और ऑक्सीजन गैस बनाते हैं। लेकिन जब F E S O four decompose होता है तो वो दो गैसेस बनाता है, एस ओ टू और एस ओ थ्री। तो ये एक अलग थोड़ी चीज़ हो गई, इसको याद रखोगे कि कौन सा ऐसा सल्फेट है जो दो गैसेस प्रोड्यूस करता है, तो सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहा है, और साथ में ये जो ऑक्साइड बना रहा है एफ ई टू ओ थ्री, ठीक है। अब हमें वैसे ही फिर याद करना है, मेटल कार्बोनेट को अगर हम डिकम्पोज करते हैं तो हमेशा याद रखना जब मेटल कार्बोनेट डिकम्पोज होता है तो चूंकि कार्बोनेट है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस तो निकलेगी ही निकलेगी, और साथ में बेसिक ऑक्साइड बनेगा यानी मेटालिक ऑक्साइड बनेगा। तो ये देखो एग्जाम्पल, कैल्शियम कार्बोनेट मेटल का कार्बोनेट है, कार्बन डाइऑक्साइड तो निकाल ही दो सबसे पहले, सी ओ टू निकल गया और साथ में बचा क्या हमारा कैल्शियम और ऑक्सीजन यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट है।
और अगर मेटल का नाइट्रेट है, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको तो बिल्कुल रट डालो इसे। जो मेटल नाइट्रेट है उसके साथ भी बेसिक ऑक्साइड बनेगा, लेकिन चूँकि नाइट्रेट है तो NO3 है, यानी गैस बनेगी NO2 और साथ में ऑक्सीजन गैस भी बनेगी। अब यहाँ पे ये देखना है आपको कि ये जो NO2 है ना, ये हमारी ब्राउन कलर के फ्यूम्स देती है, तो इस रिएक्शन में आपको ब्राउन कलर के फ्यूम्स दिखाई देंगे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के, लेकिन ऑक्सीजन कोई कलर नहीं देती है, तो वहाँ पे आपको कुछ ऑक्सीजन की विजिबिलिटी कुछ नहीं दिखाई देगी, बस आपको ये दिखाई देगा कि ब्राउन फ्यूम्स निकल रहे हैं। चलो नेक्स्ट टाइप का जो हमारा रिएक्शन है वो है single displacement reaction. Single displacement reaction का मतलब क्या है कि कोई एक चीज दूसरी चीज को यहाँ पे, अ, डिस्प्लेस करेगी, उसकी जगह ले लेगी, रिप्लेस कर देगी। तो इसमें ये, अ, जो ये सेंटेंस है याद रखना, मेटल प्लस वाटर, अगर मेटल को, एक्टिव मेटल को हम पानी में डालते हैं, देखो जो एक्टिव मेटल होंगे वो पानी में बहुत जल्दी से विगरस रिएक्शन देते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप एक्टिविटी सीरीज में नीचे आते जाओगे तो वो जो मेटल्स हैं वो गर्म पानी से, पहले ठंडे पानी से रिएक्ट करेंगे, जैसे ये दोनों हैं वो ठंडे पानी से कर लेंगे, फिर आपका ये थोड़ा सा कम विगरस होगा ठंडे पानी में, लेकिन उसके बाद ये स्टीम से करने लगेंगे, गर्म पानी से करने लगेंगे, तो ऐसे इनकी जो इनकी रिएक्टिविटी है वाटर के साथ वो कम होने लगती है। तो चलो, लेकिन होता क्या है, जब आप मेटल को वाटर में मिलाते हैं तो आपको एक मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा और साथ में गैस कौन सी निकलेगी, हाइड्रोजन गैस। तो याद रखना जब भी मेटल को वाटर में डालेंगे तो क्या बनाओगे, एक हाइड्रोक्साइड बना दोगे और हाइड्रोजन गैस निकाल दोगे। देखते हैं, चलो Na, हमने सोडियम ले लिया, सोडियम को वाटर में डाला तो NaOH बन गया, दैट इज मेटल हाइड्रोक्साइड, और हाइड्रोजन गैस निकाल दी। और बैलेंसिंग तो आपको करनी ही करनी है हर रिएक्शन की, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना बैलेंसिंग के कोई भी रिएक्शन में आपको नंबर नहीं मिलेंगे, इसलिए आपको हर आपकी जो इक्वेशन है वो कैसी होनी चाहिए, बैलेंस्ड होनी चाहिए। उसी तरीके से यहाँ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, और लास्ट वाला जो है वो आयरन का मिक्स्ड ऑक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। इस रिएक्शन में याद रखना यहाँ पे स्टीम में ही ये आयरन जनरली, उम, वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, लेकिन जब स्टीम होगी ये तभी करेगा। और इसके नीचे वाले जैसे लेड है, कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है, वो वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि वो देखो एक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन के नीचे होते हैं तो वो डिस्प्लेस नहीं करेंगे। यहाँ पे हो क्या रहा है, इस सोडियम ने हाइड्रोजन को क्या करा, डिस्प्लेस कर दिया, उसकी जगह ले ली, समझ में आ गया। तो ये और H2 को अलग कर दिया है, यहाँ पे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस किया है, और हाइड्रोजन के चूँकि ऊपर है सीरीज में, देखो ये सोडियम यहाँ है, हाइड्रोजन यहाँ है, यानी यह बहुत ईजिली इसको डिस्प्लेस कर सकता है। जैसे जैसे नीचे आते जाएँगे रिएक्टिविटी कम होती जाएगी, तो वो उसको डिस्प्लेस करने में थोड़ी दिक्कत हो, होती जाएगी। तो इसमें यहाँ पे, यहाँ पे जब आएँगे तो वो स्टीम के साथ डिस्प्लेस करेगा। जो, अ, अ, एल्यूमिनियम और आयरन है ये वाटर के साथ, कोल्ड वाटर के साथ या, अ, नहीं रिएक्ट करते हैं, ये सिर्फ स्टीम के साथ ही रिएक्ट करते हैं। तो ये एक्टिविटी सीरीज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद करना है।
चलो और एग्जाम्पल देखते हैं single displacement reaction का। एक्टिव मेटल के साथ अगर एसिड डाल दें, ठीक है, तो बनेगा आपका सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस। ये भी आपको याद करना है, active metal plus acid will give you salt and hydrogen gas. Active metal ले लिया जिंक और ये ले लिया हमने सल्फ्यूरिक एसिड, और जब इसको रिएक्ट कराया तो हमारा जिंक सल्फेट बन गया जो कि है एक सॉल्ट, और साथ में गैस जो निकली है वो है हाइड्रोजन गैस। और एग्जाम्पल देखते हैं सिंगल डिस्प्लेसमेंट का। सिंगल डिस्प्लेसमेंट में थर्ड टाइप जो है वो है आपका मेटल ए। आपने एक कोई मेटल लिया और उसका सॉल्ट सोल्यूशन लिया, किसी दूसरे, अ, मेटल का सॉल्ट सोल्यूशन ले लिया, ओके। तो जब अब ये रिएक्शन जब होगा तो इस ये जो बी वाला था ये बिल्कुल अलग हो जाएगा यहाँ पे, और इस मेटल ए का ये सॉल्ट सोल्यूशन के साथ जो है कॉम्बिनेशन हो जाएगा। चलो एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल सही समझ में आएगा। ये समझ लो एफ ई को हमने ए समझ लिया, कॉपर सल्फेट को हमने सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ बी समझ लिया। तो यहाँ पे ये बी जो है, ये एस ओ फोर जो है वो इस ए के साथ रिएक्ट करके F E S O four बना लेगा, और ये जो बी है वो मेटल बी यहाँ पे आ जाएगा। समझ में आ गया? यहाँ पे क्या किया, आयरन ने कॉपर सल्फेट में से कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया। तो कॉपर को चलो ये देखो आयरन ये है और कॉपर ये है, यानी कि आयरन ऊपर है एक्टिविटी सीरीज में कॉपर से, इसलिए आयरन के पास पावर है, वो अपने से कम ताकतवर को डिस्प्लेस कर सकता है। तो इसलिए यहाँ पे आयरन ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया, कॉपर के सॉल्ट सोल्यूशन के साथ उसने अपना सॉल्ट सोल्यूशन बना लिया और कॉपर को बेचारे को बिल्कुल अलग कर दिया। तो ये याद रखना, मेटल ए, अगर हम एक कोई मेटल लेते हैं और उसको किसी दूसरे मेटल के सॉल्ट सोल्यूशन के साथ रिएक्ट कराते हैं तो जो मेटल ए है वो सॉल्ट सोल्यूशन ऑफ बी को डिस्प्लेस करके जो मेटल है सॉल्ट सोल्यूशन बी का उसको बिल्कुल अलग कर देगा और खुद बना लेगा सॉल्ट सोल्यूशन। तो ये तीनों रिएक्शन आपको याद करने हैं, ये सब आपकी बुक से ही लिए गए हैं, इंपॉर्टेंट reactions हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम। ये देखो हाइड्रोजन भी डिस्प्लेस कर रहा है कॉपर को, दिखाई दिया यहाँ पे हाइड्रोजन लिया, हाइड्रोजन मेटल नहीं है, नॉन मेटल है, but it behaves like a metal. तो यहाँ पे कॉपर को डिस्प्लेस कर रहा है और खुद बना रहा है एच टू ओ और कॉपर को अलग कर दिया। अब हाइड्रोजन ने कॉपर को डिस्प्लेस क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे देखो हाइड्रोजन ये रहा और कॉपर ये रहा, यानी हाइड्रोजन कॉपर से ऊपर है, पावरफुल है, तो वहां पे उसने। चलो एक और एग्जाम्पल देखते हैं single displacement reaction का। मन में ख्याल आता है कि, कि क्या एक्टिविटी सीरीज सिर्फ मेटल्स की होती है, सिर्फ मेटल ही डिस्प्लेस कर पाते हैं? नहीं, नॉन मेटल भी डिस्प्लेसमेंट reactions देते हैं। तो देखो एग्जाम्पल, यहाँ पे ये नॉन मेटल है क्लोरीन और ये नॉन मेटल है ब्रोमीन। अब इस ये जो क्लोरीन है इस ब्रोमीन को हटाने की कोशिश कर रहा है और खुद बनाएगा एन ए सी एल और ब्रोमीन को बेचारे को अलग कर देगा।
तो ये कर सकता है, नहीं कर सकता? हाँ कर सकता है, क्योंकि जैसे मेटल्स की एक्टिविटी सीरीज होती है वैसे ही नॉन मेटल्स की एक्टिविटी सीरीज होती है। अब इसमें देखो क्लोरीन जो है वो ब्रोमीन से ऊपर है, तो यानी क्लोरीन पावरफुल है, वो ब्रोमीन को रिप्लेस कर सकता है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है रिएक्शन, क्योंकि ये बुक में आपके दी हुई है कि non metal displacement reaction show करते हैं, तो ये एक एग्जाम्पल वहां पे दिया हुआ है, तो बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, तो इसको भी अच्छे से लर्न करें। नेक्स्ट जो कैटेगरी है हमारी टाइप्स ऑफ रिएक्शन की वो है double displacement reaction. Double displacement का मतलब समझ लो अभी तक एक ही बंदा जो है पावरफुल था, दूसरे को अलग कर रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे दोनों ही डिस्प्लेस कर रहे हैं, यानी बस ऐसे समझ लो पार्टनर्स एक्सचेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो पार्टनर्स एक्सचेंज हो रहे हैं यहाँ पे। तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दो तरीके के होते हैं। पहला तरीका होता है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन और दूसरा होता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो पहले हम प्रेसिपिटेशन समझते हैं। प्रेसिपिटेशन में हमेशा क्या बनेगा, प्रेसिपिटेट बनेगा। यहाँ पे देखो पहला reaction very very important reaction है, लेड नाइट्रेट का रिएक्शन पोटेशियम आयोडाइड के साथ कराया गया। येलो कलर का पीपीटी बनेगा PbI2 का, लेड आयोडाइड का, और साथ में पोटेशियम नाइट्रेट बनेगा, ठीक। तो ऐसे ऐसे देखो, ये जो Pb है ये I के साथ चला गया और ये जो K है ये NO3 के साथ चला गया, तो यानी double displacement. Okay, partners exchange हो गए, जो Ki था वो अलग अलग हो गया और K किसी और के पास चला गया, I किसी और के पास चला गया। येलो कलर का precipitate, colour of the precipitate बहुत जरूरी है, वो आपको लिखना है। उसी तरीके से sodium sulphate, barium chloride, barium का तो सॉल्ट कहीं भी देखना तो याद रखना कि, अ, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट बनाएगा ये, बेरियम सल्फेट का यहाँ पे बना है, क्योंकि यहाँ पे सोडियम, सोडियम चला गया क्लोराइड के साथ और बेरियम चला गया सल्फेट के साथ, तो ये बन गया बेरियम सल्फेट, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट NaCl। तो नेक्स्ट जो रिएक्शन है उसमें कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट जो है वो ग्रीन कलर का है और वो जब बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्ट करेगा तो white precipitate of BaSO4 that is barium sulphate देगा और कॉपर क्लोराइड बनेगा, ठीक है। याद करने के लिए कॉपर जाएगा क्लोराइड के साथ और बेरियम जाएगा सल्फेट के साथ, ठीक है, तो डबल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। उसी तरीके से जो नेक्स्ट रिएक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका लाइम वाटर वाला जो टेस्ट होता है ना, मिल्की टर्न होता है, वो है ये। तो इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये एक्सप्लेन करूंगी ये वाला रिएक्शन, और इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, दो पार्ट्स में इस रिएक्शन को समझाऊंगी और याद कर लेना, एग्जाम में आता है ये। हो क्या रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है जिसको हम स्लेक लाइम कहते हैं, जब आप उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का रिएक्शन कराओगे तो CaCO3 का वाइट प्रेसिपिटेट बनेगा और वाटर फॉर्म होगा, ठीक है। उसके बाद सिल्वर नाइट्रेट जब सोडियम ब्रोमाइड के साथ रिएक्ट करेगा तो सिल्वर ब्रोमाइड का येलो प्रेसिपिटेट और सोडियम नाइट्रेट बनेगा। सिर्फ यही रिएक्शन क्यों इंक्लूड किए, क्योंकि यही आपके एग्जाम में आते हैं, यही आपके सिलेबस में है और यही इंपॉर्टेंट reactions हैं।
तो double displacement reactions जो होते हैं अभी मैंने आपको बता दिया। अब उसमें जो सेकंड पार्ट है double displacement reaction का वो है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। पहला था प्रेसिपिटेशन। तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में क्या होता है कि जब एसिड और बेस मिलते हैं तो सॉल्ट एंड वाटर बनता है। तो एसिड बेस का examples तो आपको पता ही है, जैसे ये आपका बेस है, ये आपका एसिड है और ये आपका सॉल्ट बना, ये आपका सबसे कॉमन, अ, ये रिएक्शन है जो आप याद करते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो मेटल ऑक्साइड है वो मैंने बताया ना आपको कि बेसिक होते हैं, तो अगर मेटल ऑक्साइड के साथ एसिड रिएक्ट करेगा तो भी सॉल्ट एंड वाटर बनेंगे, क्योंकि ये भी एक तरह का बेस है। तो base plus acid will give you salt and water. Last reaction देख लो, NaOH जब सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो सोडियम सल्फेट बनेगा और वाटर बनेगा। यहाँ पे एक चीज़ बहुत ध्यान रखने की है कि रिएक्ट कि कंपाउंड जो बनाओगे उसका फॉर्मूला कैसे देखोगे। अब तुम्हें, तुम्हें यहाँ से ये रिएक्शन अभी मान लो ये वाला चीज़ मत देखो, ठीक है, हमने ये नहीं देखा, मैंने तुम्हें बताया सॉल्ट एंड वाटर बनेगा, तो तुम सोडियम को लोगे और साथ में सल्फेट को लोगे, लेकिन आप ऐसे ही नहीं लिख दोगे कि N A S F S O four ये मेरा, अ, फॉर्मूला हो गया, ये गलत है। अब आपको रिएक्शन कराना है सोडियम के साथ और सल्फेट के साथ, तो क्रिस क्रॉस से फॉर्मूला कंफर्म करोगे। सोडियम की वैलेंसी 1, सल्फेट की वैलेंसी 2, यानी सोडियम के साथ 2 जाएगा और सल्फेट के साथ 1, 1 लिखते नहीं है, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, N A two S O four. समझ में आ गया? तो इस तरीके से आप इसका, इस रिएक्शन को जो कंपाउंड्स बनेंगे उनके जो फॉर्मूलाज हैं वो अपने क्रिस क्रॉस से कंफर्म करोगे। ऐसे नहीं कि यहीं से उठा के लिख दिया एन ए और एस ओ फोर जी बन गया हमारा एन ए एस ओ फोर, तो, तो गलत हो जाएगा ना, क्योंकि आपका जो क्रिस क्रॉस करके आप उसकी, अ, वैलेंसी सेटिस्फाई करोगे। चलो अब नेक्स्ट न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन आ रहा है जो एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है, वो ये है कि जनरली हमारे जितने भी मेटल ऑक्साइड्स होते हैं, मैंने तुम लोग को बताया अभी कि बेसिक होते हैं नेचर के, ठीक है, they are basic in nature. लेकिन जिंक और एल्यूमिनियम ऐसे मेटल्स हैं जिनके ऑक्साइड्स दोनों प्रॉपर्टीज शो करते हैं, यानी कि बेसिक भी होते हैं और एसिडिक भी होते हैं। तो एम्फोटेरिक बोलते हैं इनको, याद रखना, एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक, एम्फोटेरिक का मतलब showing the properties of both base and acid. तो यानी कि अगर इनका ऑक्साइड लें, हम एल्यूमिनियम का ऑक्साइड लें या जिंक का ऑक्साइड लें, तो इसका जो रिएक्शन होगा वो दोनों के साथ होगा, एसिड के साथ भी और बेस के साथ भी। तो चलो वही देख लेते हैं। तो जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है वो देखो यहाँ पे एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है। Aluminium oxide reacts with acid to give naturally salt and water, तो सॉल्ट बन गया। ये एल्यूमिनियम चला गया क्लोरीन के साथ और वाटर बन गया, ठीक है। लेकिन यही एल्यूमिनियम ऑक्साइड बेस के साथ भी रिएक्ट करके एक कॉम्प्लेक्स सॉल्ट बनाता है और इसका नाम है सोडियम एल्यूमिनेट। सोडियम एल्यूमिनेट है तो सॉल्ट ही, लेकिन कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है, सो कॉम्प्लेक्स सॉल्ट बनते हैं। तो जब आप एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में टाइप्स ऑफ सॉल्ट पढ़ेंगे वहाँ पे ही आपको पढ़ोगे आप। तो ये आपका आ गया सोडियम एल्यूमिनेट और वाटर, बना सॉल्ट एंड वाटर ही रहा है, तो यहाँ देखो दोनों से रिएक्ट कर रहा है। तो aluminium oxide acts as an amphoteric oxide, reacts both with acid and base. तो ये reactions भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों याद कर लो। Next type of reaction is combustion reaction. Combustion reaction में याद रखना हाइड्रोकार्बन यानी कार्बन और हाइड्रोजन का कोई भी कंपाउंड जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट है, वो जब जलता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, कंबशन करता है, बर्न होता है, तो आपको हमेशा कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी और वाटर मिलेगा और lot of heat and light मिलेगी। ठीक है, चलो एग्जाम्पल देखते हैं। ये देखो मीथेन है, मीथेन का फॉर्मूला है, हाइड्रोकार्बन है, ऑक्सीजन में बर्न किया, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। ये रिएक्शन आपके घर में रोज होता है जब मम्मी खाना बनाती हैं, ठीक है। तो जो आपकी, अम, एलपीजी गैस है जो आपके घर में आती है, अ, वो जब भी बर्न होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस होता है। उसी तरीके से यहाँ पे देखो ये अल्कोहल है, तो ये इथाइल अल्कोहल के साथ जब ऑक्सीजन, अ, बर्न करती है, मतलब बर्निंग होती है, तो आपको कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर मिलता है। तो हमेशा याद रखना जब भी कोई हाइड्रोकार्बन बर्न करेगा ऑक्सीजन में, किसी भी हाइड्रो, कितना बड़ा भी आप रिएक्शन ले लो, उसमें आपका बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ही, और प्लस आपकी बहुत सारी हीट निकलेगी। ओके, बहुत सारी हीट, हर रिएक्शन में आप बहुत सारी हीट निकलेंगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। अब ये वाला जो लास्ट वाला रिएक्शन है, ये देखो ये कहाँ आपको मिलता है, ये रिएक्शन कहाँ देखा है आपने, ये आपका रेस्पिरेशन है। आपकी बॉडी में जो ग्लूकोज है उसको जब आप सांस लेते हो, ऑक्सीजन लेते हो, तो वो आपको कार्बन डाइऑक्साइड देता है, आपको वाटर वेपर देता है और बहुत सारी एनर्जी देता है, बहुत सारी एनर्जी देता है। ये रेस्पिरेशन का रिएक्शन है और इसको उल्टा करके लिख दो, यानी carbon dioxide and H two O in the presence of sunlight will give you this and this, वो आपका किसका हो जाएगा, फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन हो जाएगा। तो बस इसको उल्टा करके लिख दोगे तो फोटोसिंथेसिस हो जाएगा। कुछ रिएक्शन आपकी बुक में ऑक्सीडेशन रिडक्शन के फॉर्म में दे रखे हैं, रिडॉक्स रिएक्शन के एग्जाम्पल में दे रखे हैं। अब ये रिएक्शन देखो, हमने अपने मेटल प्लस ऑक्सीजन वाले इसमें पढ़ा था ना, यहाँ पे दोबारा आ गया, ये सिर्फ समझाने के लिए कि जो कॉपर है इसके साथ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है तो ये ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे देखो कॉपर ऑक्साइड में से ऑक्सीजन हट जा रहा है और कॉपर बन जा रहा है, यानी यहाँ पे copper oxide is reduced to copper and hydrogen is oxidise to water, क्योंकि हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन लग गया है। वो ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन में आपको अच्छे से आपने पढ़ा ही होगा, नहीं पढ़ा है तो मैं लिंक डाल दूंगी इसमें, ऑक्सीडेशन रिडक्शन के अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लेना। उसी तरीके से ये जो लास्ट वाला रिएक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया what type of reaction is this, तो इसमें आप हमेशा बताना कि ये जो रिएक्शन है type, ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन है। यहाँ पे एम एन ओ टू, इसमें से ऑक्सीजन हट जा रहा है ना, एम एन ओ टू में से ऑक्सीजन हट के M N C L two बन रहा है, यानी जब ऑक्सीजन हट रहा है तो वो रिडक्शन हो गया। तो M N O two is reduced to M N C L two, okay. And यहाँ पे एच सी एल के साथ वो, जो एच सी एल है उसमें हाइड्रोजन हट रहा है यहाँ पे, तो जो हाइड्रोजन यहाँ पे रिमूव हो रहा है तो removal of hydrogen is oxidation. तो H C L is oxidise to chlorine, okay, HCl is oxidized to chlorine and manganese oxide is reduced to manganese chloride. तो ये आपके कुछ ऑक्सीडेशन और रिडक्शन के reactions थे। चलो लास्ट में मैंने जो बताया था बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, जो लाइम वाटर है वो मिल्की टर्न कर जाता है, कैसे करता है? ओ को, जब सी ए ओ को, दिस इज लाइम को, क्विक लाइम बोलते हैं इसको, क्विक लाइम को जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो हमारा बनता है slaked lime, that is calcium hydroxide. जब इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में, जिसको हम लाइम वाटर कहते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड पास करते हैं तो एक सस्पेंशन बन जाता है वहाँ पे मिल्की सा, क्योंकि ये डिसॉल्व नहीं होता है कैल्शियम कार्बोनेट, तो इसलिए आपको प्रेसिपिटेट जैसा दिखाई देगा, आपको लाइम वाटर जो है वो मिल्की टर्न कर जाएगा due to the presence of calcium carbonate. लेकिन जब इसी कैल्शियम कार्बोनेट में, इसी इस चीज़ में आपने और ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास कर दी, ये देखो इस, इस चीज़ में आपके और ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास कर दी, तो एक फिर से सॉल्युबल सब्सटेंस बन जाता है, that is calcium hydrogen carbonate. तो ये जो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है या कैल्शियम बाइकार्बोनेट है, ये सॉल्युबल होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ इस रिएक्शन में कि लाइम वाटर जब आपने पहले कार्बन डाइऑक्साइड पास किया थोड़ा सा, तो लाइम वाटर मिल्की टर्न हो गया, ये बना। लेकिन जब आपने लाइम वाटर, जब आप उसी में और ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास करने लगे और करते रहे, तो थोड़ी देर बाद जो लाइम वाटर मिल्की टर्न हुआ था वो फिर से बिल्कुल क्लियर सॉल्यूशन, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन बन जाएगा। तो ये दोनों reactions भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी उसमें बहुत अच्छे जो बाकी reactions रह गए हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट reactions हैं, ब्लीचिंग पाउडर के, बेकिंग सोडा के, वॉशिंग सोडा के, जिप्सम प्लास्टर ऑफ पेरिस वाला, वो सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करूंगी। तो इसका वो जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें बाकी जैसे क्लोर एल्कली प्रोसेस है, वो है, रोस्टिंग है, कैल्सिनेशन है, जो थोड़े से इंपॉर्टेंट reactions रह गए हैं आपके, वो भी कवर कर दूंगी, ठीक है। अगर ये वीडियो पसंद आया हो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर।